नमस्कार बच्चों, संस्कृत विषय की कक्षा सप्तम में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज का प्रकरण काकस्य चातुर्यम भाग दो का है। तो पाठ आरंभ करते हैं। एकदा सुंदरवने, एक बार सुंदरवन में एकस्य विशाल वृक्षस्य, एक विशाल वृक्ष की शाखायाम शाखा में काक दंपति कौवों के जोड़ा निज शावके सह अपने बच्चे के साथ सुखेन प्रतिवसतः स्म, सुख से निवास करता था। तौ प्रतिदिनं शावकेभ्यः, वे दोनों प्रतिदिन बच्चों के लिए आहारम भोजन को आनयतः स्म लाया करते थे। परम दुर्भाग्यवशात, परंतु दुर्भाग्यवश से तस्मिन एव वृक्षस्य, उसी ही वृक्ष के कोटरे अर्थात गड्ढे में एकः कृष्णः सर्पः अपि, एक काला सांप भी आगत्य अवसत, आकर रहने लगा। कदाचित कभी यदा जब काग दंपति कौवों का जोड़ा आहाराय भोजन के लिए नीडात बही घोंसले से बाहर अगच्छताम गए, तदेव तभी सर्पः अवसरम सांप अवसर को यानी समय को दृष्टवा देखकर नीडम प्रविश्य घोंसले में प्रवेश कर एक एकम कृत्वा एक एक करके सर्वान शावकान सभी बच्चों को भक्ष्यति स्म खा गया। नीड़े घोंसले में शावकान न दृष्ट्वा बच्चों को न देखकर काक दंपति कौवों का जोड़ा सर्वत्र तान अन्विष्यात सब जगह उनको ढूँढने लगा। तौ शावकान विना वे दोनों बच्चों के बिना दुखितः आस्ताम दुखी हो गए। आगे बढ़ते हैं। अन्यस्मिन् अहनि वृक्षस्य अधः कृष्णः सर्पं दृष्ट्वा तस्य भार्या उच्चैः अवदत्। अगले दिन वृक्ष के नीचे काले सांप को देखकर उसकी पत्नी ऊँचे स्वर में बोली, स्वामी पश्य, स्वामी देखो, गच्छन्तं तम सर्पम, जाते हुए उस सांप को। नूनम एषः सर्पः, निश्चय ही यह सर्प एव ही आवयो हम दोनों शावकान अखादत, हम दोनों के बच्चों को खा गया है। काका अवदत, कौवा बोला, धिक तम दुष्टम सर्पम, धिक्कार है उस दुष्ट सांप को। काकी अवदत, मादा कौवा बोली, अलम शोकेन, दुख मत करो। इदानीं सर्पस्य विनाशस्य उपायं चिन्तयावः। अब सांप के विनाश का उपाय सोचना है। तदैव तत्र एकं नृपः नद्यां स्नातुं। तभी वहाँ एक राजा नदी में स्नान करने के लिए आ गया। तस्य पृष्ठतः सैनिकाः, उसके पीछे सैनिक आसन थे। सः स्वकीयं बहुमूल्यम, उसने अपने बहुमूल्य रत्न जड़ित स्वर्णहारम, रत्नों से जड़े सोने के हार को वस्त्राणाम उपरि, वस्त्रों के ऊपर स्थापयामि स्म, रख दिए। सैनिकाः अपि, सैनिक भी स्वर्णहारम परितः, सोने के हार के चारों ओर अतिष्ठन खड़े हो गए। ते स्वर्णहारम रक्षन्ति स्म, वे सब सोने के हार की रक्षा कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं। वृक्षस्य ऊपरि स्थितः काकः अवदत्। वृक्ष के ऊपर स्थित कौवा बोला, अहम उपायम अचिंतयम, मैं उपाय को सोचता हूँ। काकस्य भार्या काकम अपृच्छत्। कौवे की पत्नी ने कौवे से पूछा, कः उपायः अस्ति, क्या उपाय है? काकः अवदत्, कौवा बोला, त्वं केवलं पश्य, तुम केवल देखो। काकः झटति स्वर्णहारम आदाय, कौवा जल्दी से स्वर्ण के हार को लेकर सर्पस्य बिले अक्षिपत, सांप के बिल में फेंक दिया। सैनिकाः सर्वम अपश्यन्, सैनिक सभी देख रहे थे, अर्थात सब कुछ देख रहे थे। नृपाय च अकथयन, और राजा को कहा। नृपः सर्पस्य बिले खंतुम आदिशत, राजा ने सांप के बिल को खोदने का आदेश दिया या खोदने के लिए कहा। यथैव सैनिकाः सर्पस्य बिलम, जैसे ही सैनिकों ने सांप के बिल को खोदने के लिए आरंभत आरंभ शुरू हुए, तथैव सर्पः बिलात् बहि अधावत, तभी सांप बिल से बाहर दौड़ा। सर्पम दृष्ट्वा, सांप को देखकर सैनिकाः तम अमारयन, सैनिकों ने उसको मारा। स्वर्णहारम च आनयन, और सोने का हार ले लिया। सर्पम मृतम दृष्ट्वा, सांप को मरा देखकर काक दंपति, कौवों का जोड़ा प्रसन्नौ अभवताम, खुश हो गया।
तो बच्चों, इस प्रकार से हमारा काकस्य चातुर्यम पाठ समाप्त हुआ। इसमें एक कहावत है, सत्यमेव उक्तम। सत्य ही कहा गया है कि बुद्धि चातुर्येण कठिनात् कठिनमपि कार्यम संभवम भवति। बुद्धि की चतुरता से कठिन से कठिन भी कार्य संभव हो जाते हैं। इसमें आए शब्दकोश इस प्रकार से हैं। शब्द है शावकः, अर्थ बच्चे, आहाराय भोजन के लिए, एक एकम एक एक करके, खंतुम खोदने के लिए, नीड़ः घोंसला, प्रविश्य प्रवेश करके, पृष्ठतः पीछे से, झटती जल्दी से, स्थापयति रखा। तो बच्चों, हमने इस वीडियो में जितने भी लाल रंग में शब्द पढ़े, ये सभी शब्द उपपद विभक्ति के माध्यम से रखे गए हैं। आशा है आप लोगों ने इसको समझा होगा और इसको पढ़ा है।